नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारी इस YouTube चैनल में। तो दोस्तों, मैंने फाइनली यहाँ पर अपना YouTube चैनल का नाम सिर्फ चेंज किया हूँ, एन एस एस खोरठा क्लासेस से Domhani Classes कर दिया हूँ। ठीक है दोस्तों, मैं वही हूँ एन एस एस खोरठा क्लासेस वाला। ठीक है दोस्तों, तो मैंने यहाँ पर अपना चैनल का नाम चेंज कर दिया है। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों ये वीडियो नंबर बारह होने वाला है। तो चलिए आज के इस वीडियो में हम लोग जानने वाले हैं भ्रूण पोष और भ्रूण पोष का कार्य, यानी Endosperm और Endosperm का फंक्शन। तो सबसे पहले समझने वाले हैं भ्रूण पोष के बारे में, यानी भ्रूण पोष क्या होता है। तो इसमें हम लोग कहते हैं भ्रूण पोष एक पोषक ऊतक होता है, यानी दोस्तों भ्रूण पोष जो है एक पोषण प्रदान करने वाला ऊतक होता है। इसका निर्माण जो है पुष्पीय पादपों में निषेचन के बाद होता है, निषेचन के उपरांत होता है। इसका उपयोग जो है बीज अंकुरण के समय होता है। अगर आपसे कोई पूछे कि भ्रूण पोष का जो उपयोग है, यूज है, वो किस समय होता है, तो आपको बता देना है बीज अंकुरण के समय होता है। अब हम लोग बात करने वाले हैं कि भ्रूण पोष जो है वो कितने प्रकार के होते हैं। तो लिखेंगे विकास के आधार पर। ठीक है, विकास के आधार पर भ्रूणपोष तीन प्रकार के होते हैं। पहला होता है केंद्रीय भ्रूणपोष, इसके बारे में जान लेते हैं। इसमें केंद्रक भ्रूणपोष जो है, इसमें केंद्रक भ्रूणपोष का बार-बार विभाजन होता है, बार-बार बढ़ते रहता है। ठीक है, बार-बार बढ़ते रहता है, इसलिए इसे हम लोग क्या कहते हैं, स्वतंत्र नाभिक विभाजन भी कह देते हैं। इसका और दूसरा नाम भी क्या हो जाता है, स्वतंत्र नाभिक विभाजन। ठीक है दोस्तों, चलिए हम लोग आगे देखते हैं। इसके जो केंद्रक होते हैं, इसके केंद्रक में बड़ी सी रिक्तिका बन जाती है। रिक्तिका कहने का मतलब है बड़ा सा खोल बन जाता है, बड़ा सा होल बन जाता है। ठीक है दोस्तों, जैसा कि आप इस चित्र में देख रहे हैं यहाँ पर, और इस चित्र में भी यहाँ पर देख रहे हैं। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ जो है नारियल में जो दूध है, नारियल में दूध की तरह जलयुक्त भ्रूणपोष होता है। अगर आपसे पूछा जाए कि नारियल में किस तरह का भ्रूणपोष होता है, तो लिखेंगे दूध की तरह जलयुक्त भ्रूणपोष पाया जाता है। इसका उदाहरण, इसका एग्जाम्पल है मकई, भुट्टा, चावल, राइस और गेहूं इसके उदाहरण है। तो यहाँ पर आपको मैं दिखा रहा हूँ इस चैन, इस पिक्चर में, इस स्ट्रक्चर में यहाँ पर ये वाला जो है दोस्तों आपको दिखा रहा हूँ, थोड़ा सा यहाँ पर रुक जाइएगा। ये वाला जो है, ये वाला है आपका केंद्रीय भ्रूणपोष। ये जो है यहाँ पर ये वाला जो आपको दिख रहा है, ये बड़ा सा होल, ये क्या है, एक रिक्तिका है। ये क्या एक प्रकार का खोल है, इसमें यहाँ से यहाँ तक क्या खोल ही खोल है। ठीक है दोस्तों, ये चावल में पाया जाता है, गेहूं में पाया जाता है। ठीक है, तो ये है हम लोग का केंद्रीय भ्रूणपोष। चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं। दूसरा है कोशिकीय भ्रूणपोष, सेल्यूलर Endosperm, सेल्यूलर Endosperm, ठीक है। तो कहता है कि इसमें Endosperm के केंद्रक विभाजन के बाद कोशिका भित्ति का निर्माण होता है, यानी इसमें केंद्रक विभाजन हो जाता है, इसमें केंद्रक का विभाजन हो जाता है, ठीक है, इसमें केंद्रक विभाजन हो जाता है और इसमें यहाँ पर सेल वाल का निर्माण होता है, यानी ठीक है दोस्तों, सेल वाल का निर्माण होता है, यानी कोशिका भित्ति का निर्माण होता है। अतः ये शुरू से अंत तक कोशिकीय ही होता है। इस प्रकार के भ्रूणपोष में चुस्कांग विकसित हो जाते हैं। चुस्कांग मतलब कि दूसरे दूसरे किसी दूसरे अंग से ये अपना भोजन प्राप्त करता है, उसी को चुस्कांग कहा जाता है, ठीक है। उदाहरण है इसका दोस्तों, क्या है इसका उदाहरण? गेमोपेटेली। गेमोपेटेली अगर आपसे पूछा जाए कि गेमोपेटेली क्या है तो लिखेंगे आवृत बीजी का एक सदस्य है। गेमोपेटेली जो है ये एक आवृत बीजी का सदस्य है और ये जो आप देख सकते हैं ये वाला पुष्प, ये एक गेमोपेटेली का ही सदस्य है ये पुष्प, ठीक है दोस्तों। हम यहाँ पर आपको इस चित्र में दिखाने की कोशिश कर रहे हैं कि ये वाला जो है, ये वाला है हम लोग का सेल्यूलर Endosperm, ठीक है दोस्तों। इसमें खाली सेल ही सेल है, यहाँ पर देख सकते हैं ये सिर्फ सेल ही सेल है। तो ये वाला जो बी वाला चित्र है ये है सेल्यूलर Endosperm, ठीक है दोस्तों। और ये वाला जो चित्र है ये है हेलोबियल Endosperm. अब हम लोग देख लेते हैं हेलोबियल Endosperm यानी दोस्तों हेलोबियल भ्रूणपोष। तो इसमें कहा गया इस प्रकार के भ्रूणपोष केवल एक बीजपत्री के हेलोबियल गण में पाया जाता है, ठीक है दोस्तों। यानी हेलोबियल गण में ही पाए जाने के कारण इसका नाम क्या पड़ गया है, हेलोबियल भ्रूणपोष पड़ गया, ठीक है दोस्तों। इसलिए इसे हेलोबियल Endosperm कहते हैं। आपको मैंने चित्र दिखा दिया हूँ, यहाँ पर आपको फिर से दिखा दे रहा हूँ। ये वाला जो चित्र देख रहे हैं, ये जो बेलनाकार है, शंक्वाकार है, ये वाला क्या है, एक हेलोबियल Endosperm है, ठीक है दोस्तों, हेलोबियल Endosperm है। अब हम बात करते हैं Endosperm का कार्य यानी भ्रूण पोष के कार्य, ठीक है दोस्तों। Endosperm का फंक्शन क्या है, तो इसमें फंक्शन में लिखेंगे कि इसमें भोज्य पदार्थ पाया जाता है। जो Endosperm है इसमें भोज्य पदार्थ पाया जाता है जो भ्रूण पोष प्रदान करता है, जो भ्रूण पोष को क्या प्रदान, पोषण प्रदान करता है, ठीक है, न्यूट्रिशन प्रदान करता है। दूसरा कार्य है कुछ पौधों के भ्रूणपोष में चुस्कांग पाए जाते हैं जो भोजन का चूषण करता है, चूषण करता है, ठीक है दोस्तों, चूसता है उस, उस भोजन को। तीसरा कार्य है ये बीज अंकुरण के समय भोजन प्रदान करती है। ये जो है दोस्तों बीज अंकुरण के समय जब बीज अंकुरित होती है तब इसमें भोजन प्रदान करती है। कौन? ये Endosperm, ठीक है दोस्तों।
तो दोस्तों अगर इस ये वीडियो आपको पसंद है तो लाइक कर देना और चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। और दिमाग में अगर कोई भी क्वेश्चन आ रहा है तो आप कमेंट में ज़रूर बताना, ठीक है, उसका आंसर मैं देने का कोशिश करूंगा, ठीक है दोस्तों, उसका आंसर मैं देने का कोशिश करूंगा। तो आज के लिए इतना ही, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।